हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल की हालचाल कैसे आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका Vedantu's class ninth and tenth channel पे। एंड आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले यार NCERT problems of arithmetic progression. देखो यार arithmetic progression का मैंने एक बहुत लंबा चौड़ा सेशन लिया था, उसमें मैंने लगभग हर एक टाइप का सवाल आप लोगों को खत्म करवा दिया। अगर आप लोगों ने मेरा वन शॉट वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका प्लेलिस्ट होगा, वो आप लोगों को मिल जाएगा, तो मेक श्योर आप लोग वो जरूर देख लेना। अब बात करते हैं आज के इस सेशन में, जहां पे क्योंकि यार काफी बच्चे बोलते हैं कि भैया हमें ncert के क्वेश्चंस अलग से चाहिए, अलग से चाहिए। हालांकि उस उस सेशन में मैंने ncert के हर एक टाइप की प्रॉब्लम सॉल्व करा दी है। अब आज के इस सेशन में मैं आप लोगों को कुछ ncert के क्वेश्चंस करवाऊंगा और ये जो ncert के क्वेश्चंस है ये आप लोगों के जो एग्जाम है उसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। और सारे क्वेश्चंस नहीं है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस है यार, ये फिर दोबारा से मतलब तीन चार घंटे का वीडियो बन जाता, तो इट्स बेटर कि मैं आप लोगों को सिर्फ सिलेक्टेड जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल है जो सिर्फ जो बार बार रिपीट हो रहे हैं वो ना करवा के जो एक ही टाइप के क्वेश्चन है बस वो करवाओ, है ना। तो it will be better for you और मेरे लिए तो खैर होगा ही, है ना। तो समझते ही कि कैसे क्वेश्चंस आप लोगों के पास है और कैसे आप उनको सॉल्व करोगे। तो जैसे, और यहाँ पे हम सिर्फ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, कॉन्सेप्ट अगर आपको सीखना है तो कॉन्सेप्ट के लिए मैंने वन शॉट वीडियो बनाया है उसका, आप लोग वो जरूर देख लेना, ठीक है जी। चलो करें, in the following situation does the list of the numbers involved making arithmetic progression y। आपको ये बताना है क्या ये एपी होगा या नहीं होगा। The taxi fare after each kilometre when the fare is rupees fifteen for the first kilometre and rupees eight for each additional kilometre. कह रहे हैं कि एक टैक्सी ड्राइवर है वो पहले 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 एक किलोमीटर के लिए कितने रुपए चार्ज करती है, पंद्रह रुपए चार्ज करती है, और उसके बाद हर एडिशनल एक्स्ट्रा किलोमीटर के लिए कितना, आठ रुपए एक्स्ट्रा, यानी कि फिर उसके बाद तेईस रुपए हो जाएगा, फिर उसके बाद आठ रुपए एक्स्ट्रा यानी कि कितना हो जाएगा आप लोगों के पास, तेईस और आठ कितना हो जाएगा, इकतीस रुपए हो जाएगा दूसरे किलोमीटर के लिए। तो इस तरीके से आपके पास ये एक टैक्सी ड्राइवर चार्ज करता है। तो क्या ये एपी में है? बिल्कुल एपी में है, कॉमन डिफरेंस हार्ट है। The amount of air present in cylinder when vacuum pump removes one fourth of the air remaining in the cylinder at a time. कह रहे हैं कि मान लो आपके पास कोई सिलेंडर है, उसके अंदर जो उसका वॉल्यूम है, उसके अंदर जो उसका वॉल्यूम है मेरे भाई, वॉल्यूम कितना उसका एक्स है, एक्स उसका वॉल्यूम है। अब उसके एक पंप में, पहले पंप में उसका जो वॉल्यूम निकला है, उसका जो वॉल्यूम निकला है, कितना एयर निकला है, वन फोर्थ जो है एयर उसका निकल गया है। वन फोर्थ अगर निकल गया है तो बचेगा कितना? तो यार सबसे पहले आप x का वन फोर्थ निकाल लो, x का वन फोर्थ निकालोगे तो कितना हो जाएगा, x अपॉन फोर हो जाएगा। तो बचा हुआ वॉल्यूम कितना होगा, रिमेनिंग कितना होगा, रिमेनिंग कितना होगा, रिमेनिंग होगा उसका x था पहले, उसमें से x बाई फोर चला गया, x बाई फोर चला गया तो three by three x by four बच जाएगा।
अब इस थ्री एक्स बाई फोर में से भी वन फोर्थ क्या हो गया, चला गया, निकल गया, निकाल दिया, तो रिमेनिंग कितना हो जाएगा अब आप लोगों के पास, रिमेनिंग हो जाएगा आप लोगों के पास कितना, थ्री एक्स बाई फोर का वन फोर्थ कितना हो जाएगा, वन फोर्थ कितना हो जाएगा, थ्री एक्स बाई सोलह, थ्री एक्स बाई सोलह। अब थ्री एक्स मतलब थ्री एक्स था पहले, उस थ्री एक्स बाई फोर था, उसमें से थ्री एक्स बाई सोलह अगर निकल गया, निकल गया तो बचेगा कितना मेरे भाई, बचेगा कितना, सोलह नीचे आ गया, nine four three twelve x minus three x, तो ये हो जाएगा नाइन एक्स अपॉन सोलह। यानी कि पहले जिसमें x था उसमें अब कितना निकला, वन फोर्थ निकलने के बाद कितना बचा, थ्री एक्स बाई फोर बचा, फिर वन फोर्थ निकलने के बाद कितना बचा, नाइन एक्स बाई सोलह बचा। तो आपको ये बताना है क्या ये एपी में है, तो इनका कॉमन डिफरेंस आप निकालोगे, कॉमन डिफरेंस आप निकालोगे। देखो इन्होंने एग्जाम्पल लेके कर लिया है कि सोलह लीटर मान लो आप, है ना, बाकी आप अगर कॉमन डिफरेंस अगर निकालोगे इनका तो कॉमन डिफरेंस अलग आएगा, तो this is not in AP, not in AP, ठीक है ना। आप आप एग्जाम्पल लेके भी कर सकते हो कि पहले मैंने 16 मान लिया, 16 क्यों माना, क्योंकि वन फोर्थ निकालना है तो फोर का मल्टीपल होना चाहिए कुछ जो फोर से कट सके, जो फोर से कट सके, इसलिए ये 16 माना, ठीक है। Write the first four terms of an AP, पहली चार टर्म्स लिखनी है बेटा। पहला टर्म है चार, अब उसमें अगर मैं माइनस थ्री ऐड कर दूं तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। फिर माइनस थ्री ऐड कर दूं तो कितना हो जाएगा बेटा, माइनस टू हो जाएगा। फिर माइनस थ्री ऐड कर दूं तो कितना हो जाएगा बेटा, माइनस फाइव हो जाएगा। तो ये पहली चार टर्म्स है। इसमें भी फर्स्ट टर्म है बेटा कितना, minus one, one by two को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव ऐड करोगे तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव बचेगा, है ना। फिर जीरो पॉइंट फाइव ऐड करोगे तो जीरो बचेगा, फिर जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, फिर वन हो जाएगा, फिर वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, ऐसे ये हो जाएगा। For the following AP write the first term and common difference. पहला टर्म इसका कितना है, थ्री है, कॉमन डिफरेंस कितना है, वन माइनस थ्री यानी कि माइनस टू है, माइनस टू है, है ना। अगर मैं इसकी बात करूं ए कितना है, माइनस फाइव है, कॉमन डिफरेंस की बात करूं तो minus one comma minus minus five हो जाएगा, तो माइनस वन प्लस फाइव कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। बहुत सिंपल है, मुश्किल नहीं है आप लोगों के पास। फर्स्ट एक्सरसाइज में यही छोटे मोटे से सवाल है, उसको आप आसानी से कर सकते हो। सेकंड एक्सरसाइज में क्या है, आपके पास general term of an AP के ऊपर क्वेश्चंस दिए गए। जैसे आपके पास ये है, सब कुछ दे रखा है, कहीं पे आपको ए एन निकालना होगा, कहीं जैसे पहले वाले में तो पहले से निकाल रखा है, ए एन निकाल रखा है, ठीक है, हालांकि निकालना था फॉर्मूले से। अब यहां पे आपको डी निकालना है, तो आपको ए एन कितना दे रखा है, जीरो, डी निकालना है, तो ए एन के फॉर्मूले में लगा दो। ए एन क्या होता है, A N is equals to A plus N minus one into D. A N कितना है, जीरो है, ए एन अगर जीरो है, ए कितना है, माइनस अट्ठारह है, plus N N N N N कितना दे रखा है, दस दे रखा है, एन कितना दे रखा है, दस minus one into D, D आपको निकालना है। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस अट्ठारह plus nine into D, minus अट्ठारह इधर हो जाएगा तो प्लस अट्ठारह हो जाएगा is equals to nine D, तो नाइन से काटोगे तो दो बचेगा, तो डी का वैल्यू कितना आ गया, दो आ गया। तो यहाँ पे आप इसको सब्सटीट्यूट कर सकते हो। तो ऐसे ही बाकी के क्वेश्चंस में भी निकाल लेना, आप लोग निकाल लोगे, ठीक है जी। चलो, what will be the thirtieth term of this AP? ये एपी है जिसकी first term A N is equals to A plus N minus one into D, ये कॉमन ये फॉर्मूला होता है। आपको थर्टीएथ टर्म निकालना है। फर्स्ट टर्म कितना है, दस है, plus thirty minus one into D, common difference कितना है, कॉमन डिफरेंस कितना है, नेगेटिव एपी है, माइनस तीन हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा। दस plus twenty nine into minus three, तो ये हो जाएगा दस माइनस नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन का सेवन, टू कैरी थ्री टू ज़ा सिक्स और two eight, minus eighty seven, minus seventy seven, option number C. ठीक है जी। चलो अब ये है आपके पास, यहां पे आपको मिसिंग नंबर्स निकालने हैं, ये जो बॉक्स में नंबर्स है ना ये निकालने हैं। तो देखो इसका बहुत सिंपल सा है, बहुत सिंपल सा है। देखो यहां पे आपके पास फर्स्ट टर्म दे रखा है और थर्ड टर्म दे रखा है। थर्ड टर्म, थर्ड टर्म का मतलब क्या होता है, A plus two D, A plus two D. अब ए आपके पास कितना है, टू है, plus two into D, D हमें मालूम नहीं, थर्ड टर्म कित, आ, कितना दे रखा है, छब्बीस के बराबर, दो उधर जाएगा तो two D is equals to कितना हो जाएगा, चौबीस, यानी कि डी कितना हो जाएगा, बारह। तो दो में अगर मैं बारह ऐड करूं तो कितना हो जाएगा, चौदह, फिर बारह ऐड करूं तो कितना हो जाएगा, छब्बीस। अब यहाँ पे फर्स्ट टर्म नहीं दे रखा है, ये नहीं दे रखा है, लेकिन आपको क्या दे रखा है, सेकंड टर्म और फोर्थ टर्म दे रखा है। तो ये वाला सवाल मैं बताता हूं, उसके बाद आप या ये वाला कर लेते हैं, एक काम करते हैं, या यही कर लो यार, यही कर लो। सेकंड टर्म आपको दे रखा है और फोर्थ टर्म आपको दे रखा है। सेकंड टर्म आपको कितना दे रखा है, तेरह, और फोर्थ टर्म दे रखा है तीन। सेकंड टर्म दे रखा है तेरह और फोर्थ टर्म दे रखा है तीन। सेकंड टर्म का फॉर्मूला होता है ए प्लस डी और फोर्थ टर्म का फॉर्मूला हो जाएगा ए प्लस थ्री डी। दोनों इक्वेशंस को अगर मैं एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करूं, ए से ए कट जाएगा, ये बचेगा आपके पास माइनस टू डी, यहां पे काटोगे तो कितना बचेगा, दस बचेगा। डी का वैल्यू आ जाएगा आपके पास कितना बेटा, माइनस पांच आ जाएगा। कॉमन डिफरेंस माइनस पांच आ गया, किसी भी इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करो, a plus minus five D, ये इधर भेजोगे तो ए का वैल्यू आ गया अट्ठारह। तो फर्स्ट टर्म कितना है अट्ठारह, फिर माइनस पांच है, फिर माइनस पाँच करोगे इसमें से तेरह में से पाँच गए तो कितना बचेगा, आठ बचेगा, आठ में से पाँच गए तो तीन बचेगा, है ना। ऐसे निकाल, बाकी के टर्म्स भी निकाल सकते हो। चलो जी आगे बढ़ते हैं। Which term of an AP is 78? आपको ये बताना है कौन सी टर्म 78 होगी। Which term यानी कि n निकालना है। तो an का फॉर्मूला है a plus n minus one into D. A n कितना है मेरे भाई, 78 है, a कितना है तीन है, plus n minus one into D. Common difference कितना है, आठ माइनस पाँच कितना, आठ माइनस तीन कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तीन को इधर भेजोगे कितना होगा, 75 होगा, पांच इधर आएगा डिवाइड हो जाएगा, is equals to n minus one.
काटोगे फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, माइनस वन को इधर भेजोगे तो fifteen plus one is equals to n, तो एन का वैल्यू आ जाएगा सोलह, एन का वैल्यू आ जाएगा सोलह। ठीक है जी। Find thirty first term of an AP whose eleventh term is thirty eight and sixteenth term is इतना। आपको एक एपी है जिसकी इलेवेंथ टर्म इतनी दे रखी है और सिक्सटींथ टर्म इतनी दे रखी है, तो eleventh term of an AP is what, that is thirty eight. Eleventh term मतलब क्या हो जाएगा, a plus ten d, a plus ten d is equals to what, that is thirty eight. And sixteenth term is seventy three, sixteenth term यानी कि सिक्सटींथ टर्म यानी कि ए प्लस फिफ्टीन डी, वो कितना दे रखा है, सेवेंटी थ्री दे रखा है। अब अगर मैं अपनी इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करूं, a plus fifteen d seventy three के बराबर and a plus ten d, a plus ten d is equals to thirty eight के बराबर, दोनों को दोनों को दोनों को माइनस कर दो, ए से ए काटोगे, पंद्रह से दस काटोगे, पाँच डी इज इक्वल्स टू आठ और पाँच तेरह को तीन, तेरह को तीन है ना, और ये छः में से तीन गए तीन, तो पाँच डी का वैल्यू आ गया सात, तो डी आपके पास कितना आ गया मेरे भाई, सात आ गया। अब d अगर सात आ गया, किसी भी इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करो, किसी भी इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करो, a plus ten into seven is equals to thirty eight, तो ये हो जाएगा a plus seventy is equals to thirty eight, तो a का वैल्यू कितना हो जाएगा, thirty eight minus seventy, thirty eight से सेवेंटी को घटा दो तो कितना बचेगा, चालीस, थर्टी टू माइनस थर्टी टू। ठीक है जी, चलो ये निकालना था, क्या निकालना था भाई इसमें, फाइंड थर्टी फर्स्ट टर्म। अच्छा अभी इसकी थर्टी फर्स्ट टर्म भी निकालनी है, तो थर्टी फर्स्ट टर्म अगर मैं निकालना चाहूं तो वो क्या हो जाएगा, a प्लस थर्टी डी हो जाएगा, a प्लस थर्टी डी। तो a कितना है, माइनस बत्तीस प्लस तीस इंटू डी कितना है बेटा, सात है, तो ये हो जाएगा माइनस बत्तीस इंटू सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, दो सौ दस। तो पहले तीस दस घटा दो, दो सौ बचेगा, फिर बीस घटा दो, एक सौ अस्सी बचेगा, फिर दो और घटा दो तो वन सेवेंटी एट बच जाएगा। ठीक है जी, चलो। If third term and ninth term of an AP is four and minus eight, कह रहे हैं कि थर्ड टर्म किसी एपी की कितनी है, फोर है, और नाइन्थ टर्म किसी एपी की कितनी है, माइनस एट है। Which term of an AP is zero, तो थर्ड टर्म क्या हो जाएगा, a plus two d is equals to four, ninth term क्या हो जाएगा, a plus eight d is equals to minus eight. दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करोगे एलिमिनेशन मेथड से, तो a plus eight d is equals to minus eight और a plus two d is equals to four, subtract कर दो, a से a, six d is equals to minus minus कितना हो जाएगा, आठ और चार बारह, तो d का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस टू।
माइनस टू हो जाएगा। D का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस टू। अब अगर d आपका माइनस टू है तो a plus two d is equals to four, तो a plus two d, d का value minus two is equals to four, तो a minus four is equals to four, तो a का वैल्यू आ जाएगा फोर प्लस फोर, यानी कि a का वैल्यू आ जाएगा आठ, a का वैल्यू आ जाएगा आठ। क्या निकालना है अब आपको ये बताना है इस एपी की कौन सी टर्म जीरो होगी, कौन सी टर्म जीरो होगी, यानी कि ए एन जीरो कब होगा, तो a plus n minus one into d है ना, a का वैल्यू कितना है आठ है, plus n minus one into d, d का वैल्यू कितना है माइनस दो है, इक्वल्स टू जीरो। आठ उधर जाएगा तो माइनस आठ हो जाएगा, माइनस आठ से माइनस दो को काटोगे चार हो जाएगा, n minus one equals to चार, तो n का वैल्यू हो जाएगा पांच, चार प्लस एक कितना हो जाएगा पांच, माइनस वन उधर जाएगा तो ठीक है जी। चलो, if seventeenth term of an AP exceeds exceeds tenth term by seven, कह रहे हैं कि किसी एपी की सत्रहवीं टर्म जो है वो टेंथ टर्म से, टेंथ टर्म से exceeds tenth term by seven, tenth term से कितना ज्यादा है, सात ज्यादा है। अगर किसी एपी की सेवनटीन्थ टर्म जो है वो टेंथ टर्म से सात ज्यादा है, फाइंड द कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस क्या होगा, तो कॉमन डिफरेंस क्या होगा। आओ सेवनटीन्थ टर्म में अगर देखूं तो ए प्लस सिक्सटीन डी हो जाएगा, टेंथ टर्म अगर मैं देखूं तो ए प्लस नाइन डी हो जाएगा, इस प्लस सात, ए से ए कट जाएगा, नाइन डी इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, sixteen d minus nine d is equals to सात, दोनों को काटोगे सात डी बच जाएगा, सात के बराबर डी का वैल्यू आ गया वन। चलो, two APs have the same common difference, the difference between their hundredth term is hundred, what is the difference between their thousandth term. कह रहे हैं कि दो एपी है, दो एपी है, एक मान लो A one, A two, A three, ऐसे करते करते कहीं पे ए हंड्रेड आएगा, आगे करते करते कहीं पे ए थाउजेंड आएगा, ठीक है। दूसरी एपी है आपके पास बी वन, बी टू, ऐसे करते करते कहीं पे बी हंड्रेड आएगा और ऐसे करते करते कहीं पे बी थाउजेंड आएगा। अगर इन दोनों एपी का कॉमन डिफरेंस सेम है, सेम है, यहां पे भी दोनों में कॉमन डिफरेंस डी है, यहां पे भी डी है, यहां पे भी डी है, तो कह रहे हैं कि उनकी जो हंड्रेड टर्म है उनका जो डिफरेंस होगा A hundred minus B hundred वो कितना है हंड्रेड के बराबर। अब अगर मैं ए हंड्रेड देखूं तो वो क्या हो जाएगा ए प्लस नाइनटी नाइन डी हो जाएगा फॉर्मूले के हिसाब से। इसके हिसाब से क्या हो जाएगा बी प्लस नाइनटी नाइन डी, क्योंकि कॉमन डिफरेंस सेम है तो डी ही रहेगा, है ना। अब अगर मैं ब्रैकेट ओपन करूंगा तो a plus ninety nine d minus a minus ninety nine d हो जाएगा, नाइनटी नाइन से नाइनटी नाइन कट जाएगा तो a minus b, a minus b का वैल्यू कितना बचा हंड्रेड बचा।
ए माइनस बी का वैल्यू कितना बचा, हंड्रेड बचा। अच्छा, अब उसी तरीके से उसने बोला थाउजेंड टर्म का difference, thousand, eight thousand minus B thousand, ये तो ए थाउजेंड क्या हो जाएगा, A plus nine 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 D minus B plus nine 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 D. तो ब्रैकेट ओपन कर दो, A plus nine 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 D minus B minus nine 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 cut जाएगा, तो ए माइनस बी कितना बचेगा, हंड्रेड, हंड्रेड बच जाएगा। ठीक है भाई, चलो। How many three digits number are divisible by seven? Three digits के कितने ऐसे नंबर्स हैं जो सेवन से डिविजिबल है, जो सेवन से डिविजिबल है। देखो सबसे पहला जो थ्री डिजिट का नंबर है वो है हंड्रेड। आपको ये बात देखना है कि क्या हंड्रेड सेवन से डिविजिबल है, क्या हंड्रेड सेवन से डिविजिबल है। सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, थ्री जीरो, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। अब मैंने आपको बताया, अगर आपने नहीं देखा ना वन शॉट वीडियो तो देखना उसको, वहां पे मैंने डिटेल में कॉन्सेप्ट्स को सिखाया है। तो कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी चाहिए वहां जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां जाओ, या फिर आप एपी वन शॉट सर्च कर सकते हो, है ना। सात माइनस दो का डिफरेंस लो, कितना आएगा पांच, और पांच को हंड्रेड में ऐड कर दो, कितना हो जाएगा एक सौ पांच। तो ये पहला टर्म होगा जो सात से डिविजिबल होगा। दूसरा क्या हो जाएगा एक सौ बारह, ऐसे करते करते आखिरी आखिरी जो नंबर है जो सेवन से डिविजिबल है वो है नाइन नाइन नाइन। तो नाइन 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 को अगर मैं सात से डिविजिबल करूं, सेवन वन जा सेवन टू नाइन, सेवन फोर जा twenty eight, one nine, so seven seven two जा फोर्टीन, फाइव हो जाएगा। अब देखो जब हमें बड़ा नंबर निकालना होता है तो ऐसे करना होता है, छोटा। अब मुझे क्या करना है, छोटा नंबर निकालना है। छोटे नंबर को क्या करना पड़ेगा, सीधा सीधा इससे सब्ट्रैक्ट कर दो। नाइन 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 से सब्ट्रैक्ट करोगे पांच को तो नाइन नाइन फोर आ जाएगा। अब आपको बताने कितने नंबर्स हैं ये, कितने नंबर्स हैं ये। ये एक एपी बना रहा है बेटा जिसका फर्स्ट टर्म क्या है एक सौ पंद्रह है, कॉमन डिफरेंस क्या है सात है, और ये लास्ट टर्म क्या है एनथ प्लेस पे जो टर्म है वो क्या है ये। अब अगर मैं एन की वैल्यू निकाल लूं तो मुझे पता चल जाएगा कितनी टर्म्स है। तो A N is equals to A plus N minus one into D, A N nine ninety four, A एक सौ पाँच plus N minus one into D, D का वैल्यू है सात, नाइन नाइन्टी फोर माइनस एक सौ पाँच is equals to N minus one into seven. देखो सौ कम करूंगा एट एट्टी फोर, फिर पांच कम करूंगा तो कितना हो जाएगा एट सेवेंटी नाइन, सात से डिवाइड कर दोगे सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन गड़बड़ किया मैंने कुछ। आ, चलो ऐसे कर लेते हैं, नौ बचा, फिर आठ बचा, फिर नौ में से एक गया, आठ बचा, इसको सात से डिवाइड करते हैं, n minus one, seven one ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन सेवन ज़ा, तो वन ट्वेंटी एट टर्म्स है, वन ट्वेंटी एट टर्म्स है एन का वैल्यू। ठीक है जी। आपको how many multiples of four lies between दस और ढाई सौ के बीच में ऐसे कितने नंबर है जो चार के मल्टीपल है? तो देखो दस के बाद पहला जो नंबर आएगा वो होगा बारह, फिर आएगा सोलह, फिर आएगा बीस, ये ऐसे एपी बना रहे हैं। और ढाई सौ से पहला जो, क्या ढाई सौ चार से डिविजिबल है, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, वन जीरो, नहीं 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 ये नहीं है, तो टू फोर्टी एट है शायद, टू फोर्टी एट है, है ना। तो A N is equals to A plus N minus one into D, जैसे अभी पहला सवाल किया था, तो ये कितना हो जाएगा टू फोर्टी एट, ए कितना है बारह, प्लस एन निकालना है N minus one into D, D कितना है चार, इसको इससे सब्ट्रैक्ट करोगे फोर्टी सिक्स, टू थर्टी सिक्स हो जाएगा, टू थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड कर दो एन माइनस वन, तो ये हो जाएगा आपके पास फोर, तो फाइव ज़ा twenty six, nine, nine four ज़ा थर्टी सिक्स, तो फिफ्टी नाइन प्लस वन हो जाएगा इज इक्वल्स टू एन, तो एन का वैल्यू आ जाएगा सिक्सटी, एन का वैल्यू आ जाएगा sixty. For what value of N are the nth terms of two AP are equal. अब बहुत बढ़िया सवाल है ये, है ना। कह रहे हैं कि आपके पास दो एपी है, आपके पास दो एपी है, एक है sixty three, sixty five, sixty seven dot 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 dot, एक एपी ये है, दूसरी एपी क्या है तीन दस सत्रह डॉट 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 डॉट, ये दो एपी है। इन दोनों एपी में आपको ये बताना है कि एन की कौन सी वैल्यू पे ये बराबर होंगे, यानी कि इनका ए एन बराबर होगा। ये जो एपी है, दोनों एपी है, ए एन और ए डैश एन बराबर होगा। एन सेम है दोनों का, सेम नंबर ऑफ टर्म पे, एनथ प्लेस पे ये दोनों सेम होंगे। कौन से, कौन से, for sorry for what value of N, अच्छा एन की वैल्यू अलग अलग है, एन की वैल्यू अलग अलग है, एन और एन डैश, यहाँ पे क्या है N dash, but A N क्या है दोनों का सेम है, ए एन क्या है सेम है। यहाँ पे ए एन देखूं तो A plus N minus one into D हो जाएगा, यहाँ पे ए एन देखूं तो एन डैश है ना, A dash plus N dash minus one into D dash, क्योंकि अलग अलग है, है ना। अब अगर हम देखें यहाँ पे ए फर्स्ट टर्म कितना है sixty three plus N minus one into D, common difference कितना है दो का डिफरेंस है, यहाँ पे तीन plus N dash minus one, sorry N भी सेम है ना, एन भी तो सेम है क्योंकि एन की ही मतलब ये सेम वैल्यू है सेम प्लेस पे, एन ए एन अगर इक्वल होगा तो एन भी तो इक्वल होगा ना, तो N minus one into D dash, D dash कितना है भाई सात है।
ठीक है, तो थोड़ा सा सॉल्व करेंगे इसको। तो 63 plus two n minus two is equals to three plus seven n minus seven. तो 63 सब कुछ इधर उधर कर दो, एक काम करो इसको इधर भेज दो, इसको भी इधर भेज दो और टू एन को उधर भेज दो। तो ये हो जाएगा 63 minus two minus three plus seven और इधर हो जाएगा seven n minus two n हो जाएगा। काटोगे तो 61, 61 प्लस फोर सिक्सटी फाइव हो जाएगा, is equals to five n हो जाएगा। तो काटोगे इसको थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव हो जाएगा। तो थर्टींथ टर्म जो होगी इनकी दोनों की क्या होगी, सेम होगी। आपको यही तो बताना था कौन सी टर्म सेम होगी इनकी। Find twentieth term from the end, पीछे से इसका ट्वेंटियथ टर्म निकालना है, तो पीछे से फ्रॉम लास्ट से अगर निकालना है तो उसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया है, ये होता है। अब ट्वेंटियथ टर्म निकालना है पीछे से, लास्ट टर्म कितना है 253 minus n, twenty minus one into d, d कितना है आठ माइनस तीन पांच हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 253 माइनस नाइनटीन इंटू फाइव, नाइनटीन फाइव ज़ा नाइन्टी फाइव। ठीक है, तो काट दो भाई, पहले 50 काट दो 200 बचेगा, फिर 40 काट दो 260 बचेगा, 263 बचेगा, फिर 3 काट दो 260 बचेगा, फिर 2 काट दो 258 बच जाएगा, ओ 158 बच जाएगा। आठ और पाँच तेरह को तीन, एक कैरी, दस और पाँच, ठीक ठीक है जी। चलो, the sum of fourth and eighth term of an AP is 24। कह रहे हैं कि जो फोर्थ टर्म है, फोर्थ टर्म है, फोर्थ टर्म है और एट्थ टर्म है, इन दोनों का सम जो है वो कितना है, 24 है, 24 है। The sum of sixth term and tenth term is 44। और जो सिक्स्थ टर्म है और, और कौन सी टर्म है, टेंथ टर्म है, टेंथ टर्म है, इन दोनों का सम कितना है, 44 है। Find first three terms of an AP. देखो फोर्थ टर्म क्या हो जाएगा, a plus three d, seven, eighth term क्या हो जाएगा, a plus seven d is equals to twenty four. तो two a plus ten d is equals to twenty four. तो टू कॉमन ले लो तो a plus five d is equals to twenty four. तो दो से काट दो बारह हो जाएगा, तो a plus five d is equals to बारह is equals to बारह। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपके पास a plus five d plus a plus nine d is equals to forty four. तो ये हो जाएगा टू ए प्लस नौ और पाँच कितना हो जाएगा चौदह d is equals to forty four. तो टू अगर मैं कॉमन ले लूँ तो a plus seven d is equals to forty four. तो कट कर देंगे तो बाईस हो जाएगा, तो a plus seven d is equals to बाईस, तो ये हो जाएगा।
दोनों का डिफरेंस ले लो, दोनों का डिफरेंस ले लो, तो ये हो जाएगा a plus seven D is equals to बाईस, a plus five D is equals to बारह। काट दो, काट दो, काट दो, ए से ए काट दो, सेवन डी से फाइव डी काट दो, टू डी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दस, डी का वैल्यू बचेगा दो, डी का वैल्यू बचेगा दो, डी का वैल्यू बचेगा दो। अगर डी का वैल्यू दो है मेरे भाई तो किसी भी इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर दो, सात दूनी चौदह, बाईस, तो ए का वैल्यू आ गया कितना, आठ, आठ और चार बारह ना, ए का वैल्यू आ गया आठ। पहला टर्म है आठ, फिर दूसरा टर्म है दस, फिर तीसरा टर्म है बारह, तीन टर्म्स निकालनी थी। चलो हाँ, अगला सवाल है ये, अगला सवाल है ये, क्या कहता है, फिल इन द ब्लैंक्स। अबे ये वाला तो, ये वाला कर चुके हैं हम, है ना, ये वाला तो कर चुके हैं, ये कैसे आ गया फिर से? अबे ये वाले सवाल तो हम कर चुके हैं ना, ये वाले सवाल तो हम कर चुके हैं भाई। ओ गाइस जस्ट अ सेकेंड, कुछ मिस्टेक हो गया है, एक सेकेंड रुक जाओ, है ना। ये वाले सवाल तो हम कर ही चुके हैं। जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवाय और जाना कहाँ, ऐ मेरी जिंदगी हमको तेरा एतबार ना रहा, दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार प्यार ना रहा। हम्म।
चलो तो मैं ऐड कर देता हूँ भाई। आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे। देखो यहाँ पे इसके सॉल्यूशंस भी हैं, बाकी मैं इसको समझा देता हूँ कि करना कैसे है, है ना। चलो जी आ जाओ। चलो जी, find the sum of the following AP. आपको इन एपीज के सम निकालने हैं, ठीक है ना। तो पहला एपी क्या है, इसको स्लाइड ऐड कर देते हैं। ये है आपके पास दो सात दो सात बारह अप टू कहाँ तक, दो सात बारह अप टू कहाँ तक, टेन टर्म्स तक, टेन टर्म्स तक, टेन टर्म्स तक। यानी कि एन आपके पास टेन है तो एस टेन निकालना आपके पास। एस टेन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, N by two into two A, A कितना है two plus N minus one, यानी कि ten minus one nine into D, D कितना है पाँच है। इसको काटोगे पाँच हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास पाँच इंटू दो इंटू दो चार, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, तो ये हो जाएगा आपके पास पाँच इंटू ये हो जाएगा आपके पास फोर्टी नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव का फाइव, फोर कैरी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर, टू फोर्टी फाइव हो जाएगा, टू फोर्टी फाइव हो जाएगा। <clears throat> ठीक है जी, आ जाओ। Find the sum given below. अब आपको इनका सम निकालना है, मतलब यहां से लेके 84 तक का, मतलब ये आपके पास दिया गया है सेवन टेन बाई टू, ये आपके पास ऐसे दिया गया है seven plus ten one by two plus ऐसे करते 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 कहां तक, 84 टर्म्स तक का, मतलब 84 टर्म्स तक का नहीं, कोई टर्म है 84 वहां तक का सम निकालना आपको। तो सबसे पहले यार इस एपी का फर्स्ट टर्म कितना है, सेवन है। अगर मैं कॉमन डिफरेंस देखूं तो ये हो जाएगा ten one by two minus seven हो जाएगा, यानी कि कॉमन डिफरेंस कितना हो जाएगा twenty twenty one upon two minus seven, तो ये हो जाएगा कॉमन डिफरेंस कितना, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, यानी कि twenty one minus fourteen upon two, ये हो जाएगा आपके पास कॉमन डिफरेंस कितना हो जाएगा, एक सेकेंड है, जस्ट अ सेकेंड।
तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, सेवन बाई टू है ना, इक्कीस में से सात गए तो ये हो जाएगा सेवन, ठीक है जी। अच्छा, अब उसके बाद अब उसके बाद अब उसके बाद आपके पास ए एन, मतलब क्या है आपके पास, यहां तक का सम निकालना है, तो आपको एन पता होना चाहिए। तो ए एन आपको दिया गया है कितना, 84 दिया गया है, तो a plus n minus one into D ये किसके बराबर है, 84 के। तो a कितना है, सात है, plus n minus one into D, D कितना है, सात बटा दो इज इक्वल्स टू एटी फोर है। सात उधर चला जाएगा तो n minus one into सात बटा दो is equals to eighty four minus seven, तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी सेवन हो जाएगा। काटोगे तो ग्यारह बचेगा, दो को उधर भेजोगे बाईस बच जाएगा, तो n minus one बाईस के बराबर है, तो n का वैल्यू आ गया कितना, तेईस। अब आपके पास टोटल टर्म्स कितनी है, तेईस। अब आपके पास एस एन का एक फॉर्मूला होता है, S N is equals to n by two into a plus a n, जब भी आपके पास लास्ट टर्म दिया होगा। तो एस एन क्या हो जाएगा आपके पास, twenty three upon two a, first term कितना है, सेवन है, ए एन कितना है, एटी फोर है, तो ये हो जाएगा आपके पास twenty three upon two into आठ नाइन्टी वन, ठीक है भैया। अब इसको मल्टीप्लाई करके ये आपका फाइनल आ जाएगा, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं कि इन्होंने एपी फर्स्ट टर्म दे रखा है पांच, कॉमन डिफरेंस दे रखा है तीन, ए एन दे रखा है इतना, एन फाइंड एन और एस एन दे रखा है। तो क्या क्या दे रखा है, फर्स्ट टर्म दे रखा है पांच, कॉमन डिफरेंस दे रखा है तीन, ठीक है, और क्या है, और क्या है, ए एन दे रखा है पचास, ए एन दे रखा है कितना, पचास। तो ए एन यानी कि a plus n minus one into D is equals to कितना दे दिया है, पचास दे दिया। ए कितना है, पांच प्लस एन हमें मालूम नहीं, n minus one into D, D कितना है तीन इज इक्वल्स टू पचास, पांच उधर चला जाएगा तो n minus one into D तीन है, तो पचास में से पांच गए कितना बचेगा फोर्टी फाइव, काटोगे फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, तो एन माइनस वन अगर पंद्रह है तो एन का वैल्यू कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। एन निकाल लिया, एन निकाल लिया। अब आपको कह रहे हैं कि एस एन भी निकालो, एस एन का फॉर्मूला होता है एन बाई टू यानी कि सोलह बटा दो इंटू टू ए, ए कितना है पांच प्लस सोलह minus one into D, common difference कितना है तीन है, तो ये हो जाएगा आठ, फाइव टू ज़ा टेन प्लस फिफ्टीन इंटू थ्री, आठ टेन प्लस फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, आठ ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव एट फाइव ज़ा फोर्टी का zero, four carry, eight five ज़ा फोर्टी, फोर्टी, चार सौ चालीस। ठीक है जी। How many terms of the AP must be taken for sum 636। कह रहे हैं कि भैया आपके पास कोई एपी है, कोई एपी है आपके पास, ये है 9 17 25। कह रहे हैं कि कोई एपी है 9 17 25, ऐसी कोई एपी है, और ऐसे करते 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 इन सभी एपीज का जब मैं सम करूंगा तो आपको कह रहा है कि सम जो है कितना 636, 636 है ना, 636 तक कितनी टर्म्स का सम 636 होगा। तो आ जाओ भैया एस एन का फॉर्मूला लगाते हैं। S N is equals to N by two into two A plus N minus one into D. यही फॉर्मूला होता है एस एन का, यही फॉर्मूला होता है एस एन का। एस एन दे रखा है 636 is equals to N by two, N by two into two A, A कितना है मेरे भाई 9 है, plus N minus one into D, D हमें मालूम नहीं, डी हमने निकाल लिया। 17 में से 9 गए, 17 में से 9 गए, 8 9 17 ना 8। ठीक है, आ जाओ थोड़ा सा सॉल्व करेंगे। 636 एज इट इज रहेगा, 2 को इधर भेज देंगे मल्टीप्लाई हो जाएगा, is equals to N into nine two ज़ा eighteen plus eight into N eight N minus आठ हो जाएगा। छः दूनी बारह को दो, एक कैरी, तीन दूनी छः और एक सात, तीन छः दूनी बारह is equals to N into eight N minus दस हो जाएगा। ठीक है जी, अंदर मल्टीप्लाई कर दो या हाँ अंदर मल्टीप्लाई कर दो, one two seven two is equals to eight N square minus ten N हो जाएगा। दो कॉमन ले लो, दो कॉमन ले लो, टू कॉमन ले लिया, four N square minus five N हो जाएगा। काटोगे सिक्स थर्टी सिक्स आएगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, इधर जीरो होगा, four N square minus five N minus six thirty six. किसी भी मेथड से, किसी भी मेथड से इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप सॉल्व कर सकते हो, किसी भी मेथड से। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से करना है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से, मिडल टर्म स्प्लिटिंग से करना है मिडल टर्म स्प्लिटिंग से। देखो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से करोगे एन की दो वैल्यू आएगी, एक आएगी मतलब किसी भी फॉर्मूले से करोगे एन की वैल्यू आएगी 12 और minus fifty four upon fifty three upon four, ऐसा सा कुछ कह रहा है वो। तो ये तो फ्रैक्शन में या फिर नेगेटिव तो कभी होती नहीं है एन की वैल्यू, तो एन की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ हमारे पास 12 बच जाएगी। ठीक है जी, चलो। First term of an AP is 5, last term is 45 and sum is 400। कह रहे हैं कि कोई एपी है जिसकी फर्स्ट टर्म कितनी है 5, लास्ट टर्म यानी कि ए एन कितना है 45 और सम ऑफ एन टर्म्स कितना है 400 है। तो आपको क्या बताना है, आपको क्या बताना है, common difference, number of terms and common difference. तो एस एन का फॉर्मूला होता है बेटा एन बाई टू, कभी भी अगर लास्ट टर्म दिया जाए तो ए प्लस ए एन ये होता है। एस एन दिया गया है 400 is equals to N by two into A, पाँच plus A N forty five, तो ये हो जाएगा चार सौ is equals to N by two into पचास इंटू पचास, पचास इंटू पच्चीस, पाँच से काटोगे तो एट फाइव ज़ा फोर्टी, फिर पाँच से काटोगे तो फाइव वन ज़ा फाइव और थ्री ज़ीरो सिक्स फाइव ज़ा फोर्टी, तो एन का वैल्यू आ गया सोलह। तो टोटल कितनी टर्म्स है, सोलह है। अब डी भी निकालना है, डी कैसे निकालोगे, डी निकालोगे भैया आप ए एन के फॉर्मूले से, A N is equals to A plus N minus one into D. A N कितना है, फोर्टी फाइव है, फर्स्ट टर्म कितना है पाँच है, प्लस एन कितना है सोलह माइनस वन इंटू डी, इधर भेज दो चालीस हो जाएगा, सोलह पंद्रह इंटू डी, पाँच से काटोगे तीन, पाँच से काटोगे आठ, आठ बटा तीन आ जाएगा डी। कॉमन डिफरेंस कितना है आठ बटा तीन। ठीक है भैया, चलो। If the sum of first n terms of an AP is इतना, देखो कह रहे हैं कि कोई एपी है उसकी फर्स्ट एन टर्म्स का बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, four n minus n square इतना है। आपके पास कोई एपी है, ये सवाल इस टाइप का सवाल मैंने अपने वन शॉट वीडियो में भी बताया और वहां पे डिटेल में कॉन्सेप्ट को समझाया क्यों ऐसा हुआ है, जो भी चीज हुई है क्यों, कारण जानना है वो जरूर देखना बेटा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब वही चीज अगर मैं बार बार यहाँ पे भी करवाऊंगा तो that is थोड़ा सा मतलब समझ रहे हो, हाँ। तो आपको बहुत सारी चीजें निकालनी है, आपको एस वन निकाल, फर्स्ट टर्म निकालना है, आपको sum of first two terms निकालना है, बहुत सारी चीजें निकालनी है। तो देखो ऐसा कोई सवाल आएगा आपके पास, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सबसे पहले एस वन निकालना है। एस वन यानी कि एन की जगह पे वन सब्सटीट्यूट करना है, तो ये हो जाएगा एस वन हो जाएगा आपके पास फोर माइनस वन यानी कि थ्री, और जो एस वन होता है भैया वही हमारा फर्स्ट टर्म के इक्वल होता है। तो फर्स्ट टर्म हमारी आ गई है कितनी, थ्री आ गई है। फिर आपको एस टू निकाल लेना है, एस टू यानी कि फोर इंटू टू का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपके पास eight minus four, eight minus four यानी कि कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अच्छा, अब अगर मैं एस टू की बात करूं तो A one plus A two is equals to S two, और ये किसके बराबर है, चार के बराबर है, चार के बराबर है। अच्छा, अब इसके बाद, अब इसके बाद, अब इसके बाद ए वन का वैल्यू कितना है, तीन है, प्लस ए टू हमें निकालना है इज इक्वल्स टू चार, तो ए टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, चार माइनस तीन, चार माइनस तीन कितना हो जाएगा, A two is equals to one. A two कितना हो गया, वन हो गया, ए वन कितना हो गया, थ्री हो गया। अब अगर मैं कॉमन डिफरेंस निकालू, कॉमन डिफरेंस निकालू, कॉमन डिफरेंस निकालू, d is equals to A two यानी कि चार, sorry A two minus A one, D क्या होता है, A two minus A one होता है, तो डी क्या हो जाएगा आपके पास, एक माइनस तीन यानी कि डी कितना आ गया, माइनस दो आ गया।
अब आपके पास बेटा फर्स्ट टर्म पता है, कॉमन डिफरेंस पता है, आप सब कुछ निकाल लोगे, आप सब कुछ निकाल लोगे। आप देखो क्या, पहले इतना काम कर लो, उसके बाद देखो क्या निकालना है। थर्ड टर्म, टेंथ टर्म और एनथ टर्म। थर्ड टर्म यानी कि ए थ्री, यानी कि ए प्लस टू डी, यानी कि ए कितना है मेरे भाई, ए कितना है तीन है प्लस दो इंटू माइनस दो, यानी कि तीन माइनस चार, यानी कि माइनस वन हो जाएगा थर्ड टर्म। ठीक है, टेंथ टर्म आप निकाल लोगे। और क्या, और क्या बोला है, एनथ टर्म, एनथ टर्म भी निकालने को बोला है, ए एन भी बोल रहा है, ए एन भी बोल रहा है। A N is equals to A plus N minus one into D होता है। ए कितना है, फर्स्ट टर्म कितना है, तीन है, plus N minus one into D, D कितना है भाई, माइनस दो है। तीन माइनस टू को एन से मल्टीप्लाई कराओगे, minus two N minus two minus two plus two हो जाएगा, तो पांच माइनस टू एन, ये इसका एनथ टर्म हो जाएगा। ठीक है भैया, तो ऐसे करना है इसको, सही किया है, पांच माइनस टू एन। ठीक है, चलो अब आखिरी सवाल आज के इस सेशन का है ना। I know AP में बहुत सारे सवाल है, कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स भी है, कुछ और भी सारी चीजें हैं, बट यार वो सारा कुछ मैं वन शॉट वीडियोस में करवा चुका हूँ अपने अपने उसमें, है ना। मैं चाहूंगा कि आप एक बारी वो वीडियो देखो और फिर खुद से उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करो, है ना। खुद से जब आप सॉल्व करोगे तो आप सीखोगे, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे मैंने कुछ सवाल तो करवा दिए, ठीक है, अगर मैं सब सवाल करवाऊंगा तो that is called as spoon feeding, और स्पून फीडिंग की हैबिट मत बनाओ बस आप लोग, है ना। आप लोगों के पास ठीक है, कुछ मैंने अप्रोच बता दी कैसे करनी है कैसे नहीं करनी है, बाकी स्पून फीडिंग की हैबिट मत बनाओ, आप लोग खुद से करने की कोशिश करो, है ना। Find the sum of first first sum of odd numbers between zero to fifty. Zero से पचास के बीच में जो ऑड नंबर्स है, ऑड नंबर्स है, सबसे पहला कौन सा है, वन है, फिर थ्री है, फिर पांच है, फिर आ, सात है, ऐसे ऑड नंबर से लास्ट कौन सा होगा फोर्टी नाइन। इन सबका सम बताना है। तो सबसे पहले n निकालो, n कैसे निकालोगे, a plus n minus one into D से। ए एन कितना forty nine, one plus n minus one into D, D कितना है टू, तो ये हो जाएगा, इधर माइनस करोगे forty eight is equals to n minus one into two, two से कट करोगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, माइनस वन इधर आएगा तो twenty five is equals to n, n का वैल्यू कितना हो गया ट्वेंटी फाइव हो गया, एन का वैल्यू कितना हो गया ट्वेंटी फाइव हो गया। अब आपको क्या करना है, इन सभी टर्म्स का सम निकालना है, इन सभी टर्म्स का क्या निकालना है, सम निकालना है। Sum of first twenty five terms, sum of first twenty five terms, तो ये हो जाएगा twenty five upon two into two A, A कितना है one plus twenty five minus one into D, D कितना है टू, ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन टू। अगर देखो यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू है, कॉम या आप अंदर मल्टीप्लाई करके ही सॉल्व कर लो। Twenty four into two, twenty four into two हो जाएगा फोर्टी एट, तो ये हो जाएगा पच्चीस बटे दो इंटू पचास, काटोगे पच्चीस आएगा, छः सौ पच्चीस क्या हो जाएगा इनका सबका सम हो जाएगा छः सौ पच्चीस।
ठीक है जी। So yes guys, this is all about for this session. I hope आप कुछ सीखे होंगे, सीखे होंगे तो डेफिनेटली हम मजे करो, है ना। बाकी do like, share and subscribe this channel for these type of amazing videos. Tata, bye bye.